नमस्कार, Dwivedi Ji ka kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चने के बेसन का कतली बनाएंगे, जो कि खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होती है। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक कप हम बेसन लिए हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के लमसम धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच के लमसम लाल मिर्चा पाउडर, नमक स्वाद अनुसार है और एक चुटकी हींग है इसमें। ऊपर से यहाँ पे आप देख सकते हैं हरा मिर्चा है, दो हरा मिर्चा हम बारीक काट के इसमें डाल दिए हैं और इन्हें थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे। अब इसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पे हम एक कप के लमसम पानी डाल दिए हैं, पर अभी पानी और पड़ेगा तो इसमें आधा कप पानी और डाले हैं और इन्हें अच्छी तरह से हम मिला देंगे। तो अभी भी मोटा लग रहा है। आधा कप पानी के लमसम और डालेंगे, यानी कुल मिला के हमारा पानी जो है एक कप चने के बेसन में दो कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी पड़ा है, सवा दो कप मान लीजिए आप। अब इस तरह से जब बैटर हो जाए तो आप बस इन्हें दस मिनट के लिए रख दीजिए ताकि सेट हो जाए थोड़ा सा। दस मिनट बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हम एक चम्मच तेल डाले हैं। पैन हमारा गरम है और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा जीरा है और जैसे ही चटक गया थोड़ा सा इन्हें हिला देते हैं और आप देख सकते हैं जैसे चटक गया तुरंत इसमें हम डालेंगे ये बेसन जो है हम घोल के रखे थे, इसे हम डाल देंगे और इन्हें चलाते हुए हम डो बना के तैयार करेंगे। तो ये हमें ध्यान देना है कि एक तार अपने हाथ को चलाते हुए ही इन्हें आप थोड़ा सा टाइट डो बनाएं, ज़्यादा ना ही गीला हो और ना ही टाइट। तो इस तरह से आप देख सकते हैं अपने पलटे से हम प्रेस करते हुए गांठ या लम्स ना कोई रह जाए तो थोड़ा सा पानी हमें कम लगा है, इसमें हम आधा कप पानी और डाले हैं क्योंकि अभी अच्छी तरह से पका नहीं लग रहा था और बेसन जो है हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था। तो इसमें थोड़ा सा और पानी हम डाले हैं, आधा कप, यानी तीन कप के लमसम पानी पड़ गया है एक कप बेसन में। अब जो है बिल्कुल सही है। तो इन्हें प्रेस करते हुए इस तरह हम चलाएं और धीमी आंच पे ही हम इन्हें पकाएं। अब तैयार हो गया है तो इन्हें हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो अभी तो फ़िलहाल इसमें हम, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये थाली लिए हैं, इसमें हम हल्का सा तेल लगाए हैं और उसके बाद इसमें बेसन को अपने निकाल देते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं थाली में तेल ज़रूर आप लगाएं और साइड साइड में भी लगा लें ताकि आपका जो बेसन है अच्छी तरह से जब सूख जा तो थाली से बराबर में निकल जा। और इस तरह से हम इन्हें प्रेस करते हुए इस तरह आप देख सकते हैं एक गोल आकार हम देकर इन्हें चिकना बना देंगे। तो थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के और थोड़ा चिकना कर दे रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा अभी अच्छी तरह से चिकना नहीं हुआ है। तो यहाँ पे हम हाथों का हेल्प लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब इन्हें हम रख देते हैं कम से कम आधा घंटे के लिए हम रखेंगे ताकि अच्छी तरह से सूख के सेट हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब देखिए आप अच्छी तरह से सेट हो गया है और इन्हें हम साइड साइड से थोड़ा सा चाकू के मदद से थोड़ा थोड़ा सा हम बचा के आप इन्हें चाकू से साइड साइड से निकालना। उसके बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा जो है टाइट बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। तो इसका अब हम काटेंगे कतली, और छोटे या बड़े अपने हिसाब से आप साइज दे सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हम काट लिए हैं। और फिर एक बार और हम घुमाकर इन्हें थोड़ा छोटे-छोटे टुकड़े दे देंगे।
और आप जब भी चाहें झटपट इन्हें बना के आप तैयार कर सकते हैं नाश्ते में, या आप चाहें तो बच्चों के लिए टिफ़िन में। ये काफ़ी healthy होता है और स्वाद से भी भरपूर होता है। इसी तरह से हम पूरा कतली को निकाल लेंगे अलग-अलग, आप देख सकते हैं। अब इन्हें हम एक थाली में निकाल लेते हैं और उसके बाद चलते हैं कढ़ाई की तरफ। यहाँ पर कढ़ाई रखे हैं और इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल है। आप कोई भी तेल यूज कर सकते हैं, पर यहाँ पे हम सरसों का तेल यूज कर रहे हैं। सरसों का तेल का स्वाद बहुत अच्छा लगता है तो हम ज़्यादातर यूज करते हैं। अब तेल खूब अच्छी तरह से खौल जाए, जब लगे आपको कि अच्छी तरह धुआँ निकलने लगा तो उसमें आप अपने कतली को उठा के बचा बचा के डालें ताकि आपके हाथों पे छींटा ना पड़े। और ये ध्यान रहे कि बिल्कुल हीट होना चाहिए आपका तेल, और ख़ासकर सरसों का तेल हो तो उसमें से धुआँ अच्छी तरह से आपको निकाल देना चाहिए। अब इस तरह से हम इन्हें पलट दे रहे हैं। जैसे ही एक तरफ आपको लगे कि अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया, दूसरी तरफ आप पलट दें और ठीक दूसरे तरफ अगर उसी तरह से आपका हो गया तो आप निकाल दें। अब मेरा रेडी हो गया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम इन्हें निकाल देते हैं। तेल को आप अच्छी तरह से निकाल लें और टिश्यू पेपर पे आप इस तरह से रख दें। तो इसी तरह से हम सारी पकौड़ियाँ बना के जो है कतली निकाल लेंगे। आप बेसन का पकौड़ी कहिए या कतली कहिए, जो भी कहिए, पर है बहुत लजीज चीज़। एक बार बना के ट्राई ज़रूर करें और मुझे कमेंट करें कैसे लगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं तोड़ के एक हम दिखा रहे हैं। इस तरह बहुत अच्छा बना है, स्वाद से भरपूर है। और हाँ, अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक भी कर दें। धन्यवाद।